Hey guys, welcome back to my channel once again. और आज की वीडियो होने वाली है DMart कलेक्शन की। आफ्टर दिवाली क्या क्या कलेक्शन अवेलेबल है DMart में, वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। क्या अभी भी रेट्स हाई हैं या और भी ज़्यादा डिस्काउंट आ चुका है, तो ये सब चीज़ें देखने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और कुछ भी मिस मत कीजिएगा। So without any further delay let's get started. सबसे पहले मैं इस DMart की आपको लोकेशन बता देती हूँ। ये पड़ता है गोल्डन आई के जस्ट अपोजिट साइड पर ग्रेटर नोएडा में and near by to Gaur mall. अगर आपको ग्रॉसरी की शॉपिंग करनी है, कपड़ों की करनी है या फिर होम रिलेटेड कुछ भी आइटम बाय करना है, वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। दिवाली के बाद की जो कंडीशन थी DMart की, वो काफ़ी ज़्यादा उथल पुथल थी। प्राइस जो मिलने वाले हैं कुछ चीज़ों पर तो आपको सेम मिलने वाले हैं, लाइक this bed sheet. सबसे पहले एक्सप्लोर कर लेते हैं क्लोथिंग सेक्शन। इसकी कंडीशन भी आपको दिखाऊंगी कि कैसी हो रखी है। डिस्काउंट रेट वही सेम मिलने वाला है आपको। विंटर कलेक्शन now available हो चुका है, तो अगर आप कुछ विंटर का बाय करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर विज़िट कर सकते हैं। ये था एक विंटर का कोट सेट एंड इसकी कॉस्टिंग थी one two double nine. Price range तो आपको ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिलने वाली है क्लोथिंग सेक्शन में, बट कंडीशन जो थी वो थोड़ी सी अनऑर्गेनाइज थी। It might be possible कि इसलिए भी उथल पुथल हो रखी हो क्योंकि हमने नाइट टाइम में विज़िट किया था अराउंड नौ बजे, बट जब हमने एंटर किया तो बहुत ज़्यादा क्राउड था, बट धीरे धीरे दस बजे तक क्राउड काफ़ी कम हो चुका था। ये क्लोथिंग सेक्शन में आप देख सकते हैं कि सामान कैसे इधर उधर पड़ा है। जब भी हम DMart विज़िट करते हैं तो हम क्लोथिंग सेक्शन ज़रूर एक्सप्लोर करते हैं क्योंकि हमें हर बार कुछ ना कुछ ज़रूर पसंद आ जाता है। कई बार तो विंटर का बहुत प्यारा कलेक्शन भी यहाँ पर अवेलेबल होता है और अगर आपको पूरे सेट बाय करने हैं, कुर्ता सेट बेसिकली, तो वो भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। Ladies section, men section and kids section, तीनों के सेक्शन में आपको काफ़ी अच्छा कलेक्शन देखने को मिल जाएगा अगर आप अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये हैं कुछ कर्टेन्स। यहाँ पर आपको कर्टेन्स का कलेक्शन काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। अगर आपने मेरी वीडियोस में ध्यान दिया हो तो हमारे घर में भी जो पर्दे हैं वो हमने DMart से ही बाय किए थे क्योंकि काफ़ी अच्छे रेंज के यहाँ पर आपको कर्टेन्स मिल जाते हैं। विंटर के कलेक्शन में आपको स्वेटर्स, जैकेट, शर्ट्स सब कुछ देखने को मिलेगा। शॉल वगैरह का भी काफ़ी प्यारा कलेक्शन है। गर्ल्स में कॉट सेट्स मिल जाएंगे तो वो सब भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। कुछ कुछ कुर्ता सेट्स भी थे जो काफ़ी अच्छे थे एंड काफ़ी रीज़नेबल थे, लाइक this one. ये एक कंप्लीट कुर्ता सेट था, इसमें आपको पैंट मिल जाती है एंड अपर कुर्ता मिल जाता है एंड इसकी कॉस्टिंग सिर्फ फाइव डबल नाइन रुपीज़ थी। अगर आप सिंगल कुर्तीज़ बाय करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगी।
फेस्टिव वेयर हो या फिर ऑफिस वेयर, आपको यहाँ पर हर तरह का कलेक्शन देखने को मिल जाएगा। कुछ आइटम्स की तो रेंज भी आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। ये कुछ कुर्ता सेट थे, यहाँ पर तो ट्रिपल नाइन का इन्होंने टैग लगाया हुआ था, बट एक्चुअल में हर एक कुर्ता सेट की कॉस्टिंग ट्रिपल नाइन नहीं थी। चलिए अब और कलेक्शन भी एक्सप्लोर कर लेते हैं सो that आपको आइडिया लग जाए कि DMART में आपको कैसा कलेक्शन देखने को मिलने वाला है। आफ्टर क्लोथिंग सेक्शन फिर हमने सोचा क्यों ना अदर पार्ट्स भी एक्सप्लोर कर लिए जाएं। ये था सोप वगैरह का कलेक्शन एंड सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पर ये है कि आपको हर आइटम पर कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिलने वाला है। अगर आप मॉर्निंग टाइम में विज़िट करते हैं तो तब आपको चीज़ें काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड मिलेंगी एंड हर आइटम के पास आपको टैग्स भी दिख जाएंगे जिसमें रेट्स मेंशन होंगे एंड कितना परसेंट आपको ऑफ मिलने वाला है वो भी मेंशन होगा। आप देख सकते हैं कि हर आइटम पर आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट दिखने वाला है, आइदर फिर वो फाइव रुपीज़ का ही क्यों ना हो। अगर आप लोगों ने फेस्टिव टाइम पर विज़िट किया तो आपको भी पता होगी कंडीशन DMART की कि DMART में एंटर करना भी काफ़ी टफ था। अगर आप DMART विज़िट करने का प्लान करें तो कोशिश कीजिएगा कि एक्सेप्ट सैटरडे एंड संडे आप अदर डेज़ पर यहाँ पर विज़िट करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा रश आपको Saturday Sunday and festive time पर मिलने वाला है। अगर मैं ये कहूँ कि DMart is a one stop solution for each and everything तो इसमें कुछ भी गलत नहीं होगा। एंड ये वाला जो DMART है ये काफ़ी बड़ा है क्योंकि ये तीन फ्लोर्स पर बना है एंड हर एक फ्लोर पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कलेक्शन देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छे से शॉर्ट लिस्ट किया हुआ है इन्होंने। हमें जब भी अपने घर का कुछ भी आइटम्स ख़रीदना हो या फिर ग्रोसरीज़ ख़रीदनी हो या फिर हमें कुछ स्टेशनरी का ख़रीदना हो या फिर मिल्क वगैरह ख़रीदना हो तो हम कोशिश करते हैं कि हम DMART विज़िट कर लें और एक ही बारी में सारी शॉपिंग कर लें। जो आइटम्स आपने दिवाली टाइम पे देखे होंगे वो भी यहाँ पर अवेलेबल थे एंड प्राइस रेंज उनकी ऑलमोस्ट सिमिलर ही थी, बट कुछ फूड आइटम्स में गिफ्ट ऑप्शंस ऐसे भी थे जिनकी कॉस्टिंग टू फिफ्टी तक इन्होंने रिड्यूस करी हुई थी। गिफ्ट पर्पज़ का तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा सामान देखने को मिला होगा और हमने भी अपने दिवाली गिफ्ट की शॉपिंग DMART से ही करी थी। वैसे तो अब विंटर आ चुके हैं, I don't think so कि इन वाटर बॉटल्स की आपको रिक्वायरमेंट होगी, बट इन केस आपको बाय करना है तो आप यहाँ पर बॉटल्स वगैरह बाय भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको प्लास्टिक का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन देखने को मिल जाएगा। मुझे सबसे अच्छे तो यहाँ पर प्लास्टिक के बॉक्सेस लगते हैं जो आपको फोर्टी फोर्टी रुपीज़ में मिल जाते हैं। आपने I think मेरी पुरानी वीडियोस में भी देखा होगा।
तो चलिए अब फटाफट से और भी प्लास्टिक का कलेक्शन एक्सप्लोर कर लेते हैं। अगर आपको अपने घर के लिए ऐसे बड़े-बड़े कंटेनर चाहिए तो आप ये भी बाय कर सकते हैं। ये कुछ स्मॉल कंटेनर्स हैं, इनकी कॉस्टिंग आपको thirty nine, forty nine, fifty nine, sixty nine ऐसे मिल जाएंगी और काफ़ी अच्छे होते हैं ये।
गिफ्ट करने के लिए भी आपको प्लास्टिक में यहाँ पर काफ़ी अच्छे आइटम्स मिल जाएंगे, या फिर अगर आप अपने kitchen का आइटम्स अपग्रेड करना चाहते हैं, बॉक्सेस बाय करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो जब भी आप DMart विज़िट करें तो हर एक फ़्लोर को अच्छे से एक्सप्लोर ज़रूर कीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपको कुछ ना कुछ तो ज़रूर पसंद आ जाए। यहाँ पर आपको प्लास्टिक की बॉटल्स का सेट भी काफ़ी अच्छे रेट्स पे मिल जाएगा। नाउ ये था एक कैसरोल, इसका ढक्कन हमें नहीं मिल रहा था, हमने काफ़ी सर्च किया क्योंकि हमें एक कैसरोल बाय करना था, बट सामान काफ़ी उथल पुथल हो रखा था तो इस वजह से हमें इसका ढक्कन मिल ही नहीं पाया। नाउ मैं आपको कुछ टिफ़िन बॉक्सेस भी दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी, एंड इसकी जो कॉस्ट थी वो टू वन नाइन रुपीज़ थी only. Now this is the cup set and इसकी कॉस्टिंग आपको मिलने वाली है सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़। इसमें भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये था एक three plates and three bowls का सेट और इसकी कॉस्टिंग आप देख सकते हैं कि सिर्फ वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़। तो मतलब कुछ कुछ आइटम्स की तो कॉस्टिंग आपको बहुत ही अफोर्डेबल मिलने वाली है। ये एक टिफ़िन प्लस बॉटल का सेट था एंड इसकी कॉस्टिंग थी सिर्फ वन फोर्टी नाइन रुपीज़। अगर आपको गिफ्ट करना है किसी को तो उसके लिए भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये। बच्चों को अगर गिफ्ट करना होता है कुछ आइटम्स तो उसके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे से ऑप्शंस हैं ये। बॉटल्स की जो स्टार्टिंग रेंज मिलने वाली है वो अराउंड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ से मिल जाएगी। एंड किड्स के लिए भी बॉटल्स का काफ़ी अच्छा कलेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत ही प्यारे प्यारे से टेडी वाले आपको बॉटल्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आप जिम जाते हैं उसके लिए बॉटल सर्च कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो मतलब आपको काफ़ी सारा कलेक्शन मिलने वाला है यहाँ पर। ना फटाफट से एक और कैसरोल जो हमें पसंद आ रहा था वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये एक और कैसरोल था, इसकी कॉस्टिंग तो एज सच कुछ मेंशन नहीं करी गई थी, बट ये काफ़ी अच्छा लग रहा था लुक वाइज भी। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जिस आइटम की कॉस्ट आपको यहाँ पर कम मिल रही है वो आइटम आपको ख़राब क्वालिटी का मिलने वाला है। कुछ कुछ आइटम्स जो आपको कम रेंज के भी मिलेंगे उनकी भी जो क्वालिटी मिलेगी वो काफ़ी अच्छी मिलेगी। ना ये आप देख सकते हैं कि ये आपने I think अगर आप दिवाली के टाइम पे विज़िट किया होगा तो आपको तब भी ये ऑप्शंस देखने को मिले होंगे। ये कुछ kettles and tiffin sets and press वगैरह के ऑप्शंस है और इनकी भी कॉस्टिंग आपको two double nine, three double nine, four double nine मिलने वाली है। तो अगर आप लोग गिफ्ट पर्पज़ के लिए कुछ आइटम सर्च कर रहे हैं तो आप यहाँ पर डेफिनेटली विज़िट कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छे आइटम्स यहाँ पर आपको गिफ्ट पर्पज़ के लिए मिल जाएंगे। आइदर फिर वो kitchen रिलेटेड हो या फिर कुछ यूज़फुल आइटम्स हो।
चलिए अब और कलेक्शन देख लेते हैं। ये कुछ आपके kitchen रिलेटेड आइटम्स है और इन पर भी आपको seventy four rupees, fifty seven rupees and अगर आप चीज़, मिल्क ये सब भी बाय करते हैं ना तो इन पर भी आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट डेफिनेटली मिलने वाला है। नाउ ये किड्स के स्टेशनरी आइटम्स हैं जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे।
तो आज हम DMart आए थे और काफ़ी सारी शॉपिंग कर ली है हमने, और आज भी काफ़ी भीड़ थी वैसे, बट टाइमिंग सी टेन थर्टी तक होती है तो इसलिए थोड़ी सी अब भीड़ कम हुई है। अदरवाइज़ लोग इतने सारे थे जब हमने एंटर किया था, भरा पड़ा था DMart अब भी। बट काफ़ी सारी चीज़ों पे और ज़्यादा डिस्काउंट भी था, ये भी अच्छी चीज़ है। तो हमने काफ़ी अच्छे से DMart एक्सप्लोर किया है इस बार, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्पेस था अंदर। सो, यहीं तक थी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही होगी। फॉर सच मोर वीडियोस मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल फिर न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, take care and as always धन्यवाद। Thanks for watching.